Hello viewers, welcome back to my channel Sharing is Fun आज मैं बात करने जाओंगे maternity pad और disposable panty के बारे में जो एक pregnant woman जब deliver करती है baby को उस time में इसकी बहुत जरुरत पड़ती है मैं अपने time में इसे use की थी तो मैं वही चीज आप से share करने वाली हूँ कि मैंने कौन सी brand की ली थी और कहां से ली थी मुझे उसकी प्राइस कितनी पड़ी थी इनिशेली मैं अक्चिली जो new mom होती है बहुत ऐसी mom होती है जिन्हें यह पता नहीं होता है कि delivery जिस्टेंग हम बच्चे की होती है उसके just बात काफी bleeding होता है और हमारा जो period का डियूरेशन नॉर्मल डियूरेशन होता है उससे जादा हो जाता है around बहुत लोगों का कहना है कि around 15 days around 18 days रहता है अगर मैं अपनी बात करूं तो मेरा around 21 days के लिए रहा था फिर उसके बाद वो finish हो गया था मतलब 21 days तक यह कहिए कि थोड़ा थोड़ा रहता है वो पूरा complete खतम नहीं होता है तो यह initial stage में जब just deliver जिस दिन बेबी होती है उस दिन flow actually बहुत जादा रहता है उस दिन से अगर हम 8-10 दिन के बात करें तो flow जादा रहता है जो normal pad, sanitary pad हम लोग use करते हैं वो उसके लिए sufficient नहीं होता है तो उस case में आप यह pad use कर सकते हैं मंगवा कर रख सकते हैं पहले ही delivery होने से पहले ही आप यह pad को आप घर में रख सकते हैं और इसे use कर सकते हैं तो चलिए मैं बताते हूं कि आपको मैंने कौन सी ली थी किस brand की मैंने ली थी सेनी सेनी ब्राइंड है एक यह European brand है जिसके मैं आप यूस की थी तो मैं आपको दिखाती हूं कि आचलि यह होता क्या है यह different sizes में available है आप चाहें तो normal भी ले सकते हैं extra size available है वो आप ले सकते हैं super जो है वो maximum है वो भी आप ले सकते हैं मुझे इसकी idea नहीं थी तो इसलिए मैंने super मंगाया था ताकि मेरे कोई ऐसा safety कोई problem ना आए बाद में छोटी होने की वज़े से या जिसका जो इसका purpose है वो यह serve कर सके इसलिए मैंने super मंगाया था अगर आपकी normal है मतलब अगर आप normal pads यूज करते हैं तो इसमें आप normal size मंगवा सकते हैं अगर आप थोड़ा heavy bleeding अगर आपका normal days में होता है तो आप extra वाला मंगाया अगर इस तिल आपको लगता है कि उससे जादा होगा तो फिर आप super safer side के लिए super मंगा दें मैंने super ही मंगाया था आपका choice है आपको जो convenient लगे आप वो मंगवा सकते हैं तो मैं आपको दिखाती हूँ कि अंदर कैसा दिखता है यह actually ऐसा pad रहता है काफी लंबा रहता है इसकी length जो होती है काफी लंबी होती है और यह काफी thick होता है तो आराम से यह absorb करता है और इससे smell नहीं आती है सबसे अच्छी बात यह है कि इससे कोई smell नहीं आता है comfortable लगता है यह आपको और पीछे यहाँ पे चिपकानी का दिया हुआ है यह जैसे normal pads हमें sanitary pads यूज़ करते हैं इससे ही यह हमें उखाड करके उसमें लगा देना होता है साथ में इसके आप देखेंगे कि इसके side में elastic सा दिया रहता है जो fit हो जाता है जो आपके body के साथ fit हो जाएगा और leak करने नहीं देता है तो यह अच्छी उस time में बहुत helpful होता है मैंने अपने time पे use किया था मुझे बहुत helpful लगा था मुझे अलग से कोई कपड़ा कुछ भी use करने की जरूरत नहीं पड़ी थी जैसा मैं पहले भी आपको बता चुकी हूँ मेरी delivery के time में मुझे epiziotomy हुआ था मतलब जो stitch लगता है normal delivery में वो लगा था तो उस time में मुझे यह बहुत helpful लगा था क्योंकि यह soft है आपके stitches को कोई हाम नहीं होता है आपके stitches पे जोर नहीं पड़ता है तो वो भी safe रहता है और आपको clean करने के लिए भी कोई जंजट नहीं है आराम से इसमें होता है या आराम से आप यूजट पूरे दिन almost यूजट कर सकते हैं almost 8 hours तके आराम से आप यूजट कर सकते हैं मैं यूजट कर लेती थी 8 hours मुझे कोई problem नहीं होती थी जस initial stage की मैं बात कर रहे हूं जैसे जैसे duration और बढ़ता है आराम से आप पूरे एक दिन तक यही यूज कर सकते हैं तो मैंने ये कैसे यूज किया था आप नॉर्मल जो पैंटी यूज करते हैं उसमें अगर आप ये यूज करेंगे तो शायद ये ठीक रहेगा कोई प्रॉब्लम नहीं होगी लेकिन मैंने डिस्पोजबल पैंटी आक्चिली ओरडर किया था साथ में ही कि डिस्पोजबल पैंटी अक्चिली होता है जो आप यूज करें और फिर यूज करने के बादा आप फेग दें उसे आप उसे फिर से रखनी सके तो मैं क्या करती थी कि मतलब यह panty के साथ वो पहनती थी और डारेक्ट यह panty के साथ ही उसे dispose कर देती थी अलग से मैं उसे निकाल कर dispose नहीं कर दी थी यह देखे ऐसा दिखता है यह नॉर्मल स्ट्रेचबल होता है और काफी लाइट वेट होता है आपके कमर पे इसके कोई निशान नहीं पड़ती है इनकेस अगर जिसका C-section होता है तो उस ताइम में बहुत ही मुश्किल होता है कोई भी पैड लगाना या फिर कोई भी कपड़े जिसमें लास्टिक हो व बहुत फ्लेक्सिबल है और बहुत लाइट है इसका कोई जोर नहीं पड़ेगा और आपको लगता है कि पैड अगर संभाल तो पैड आराम से यह संभाल लेता है उसके वेट को यह संभाल लेता है कोई प्रॉब्लम नहीं होती है मैंने खुद अपने अपने टाइम में तो मैंने उन्हें यह पैड और यह पैंटी दोनों उन्हें आज गिफ्ट दे दी थी ताकि उन्चों मुझे सफिशेंट लगी थी जो मेरा यह प्रॉब्लम को रिजॉल्व किया था वो प्रॉब्लम उनकी भी रिजॉल्व हो जाए तो आप भी यह ट्राय करें डेफिनिट पर मेरी चार यूज नहीं हो पाई दो मैंने यूज किया और अगर बात करेंगे पैंटी की तो एक पैक में छे पैंटी आती है तो छे पैंटी की मैंने चार वो भी ओर्डर किया था तो वो भी मेरे पास काफी अमाउंट में अवालेबल था और पैड मैंने फोर ओर किया थ मुझे ही अच्छा लगा था इसलिए मैं पहले ही order करके रखी थी जादा करके amount में ताकि in case अगर उस time मुझे जरूरत पड़ी तो मुझे किसी और को बोलना या फिर online order करने का जरूरत ना पड़े इसलिए मैंने पहले ही order करके रखा था बात करें अगर इसके price की तो ये मुझे एक packet 300 रुपीस का पड़ा था तो वो मैंने मंगवाए थे और पांटी के अगर बात करें तो 199 में मुझे 6 पीसस पांटी मिली थी वो भी मैंने 4 order कर लिया था तो जैसा भी आपको अगर convenient लगता है तो आप order करें, use करें और मुझे बताएं कमेंट करके कि आपको ये कैसा लगा उमीद करती हूँ कि आपको ये वीडियो helpful लगी हो अगर helpful लगी है तो मेरे चैनल Sharing is Fun को subscribe करें साथ में bell icon दबाए ताकि जब भी मैं next वीडियो upload करूँ तो आपको उसकी notifications मिलेगा जिन्होंने मेरे चैनल को already subscribe कर दिया है Thank you so much for joining Sharing is Fun Family मिलते हैं आप से next वीडियो में तब तक लिए stay safe, stay healthy